हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का B.Ed कोर्स के mission one way channel में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे gender school and society paper में Gender Identities And Socialization Practice In Family, लैंगिकता की पहचान तथा समाजीकरण प्रथाओं में परिवार की भूमिका क्या है, इसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। ये B.Ed कोर्स का gender and gender school and society paper का है, ठीक है। और जो साथी मेरे चैनल पर नए आए हैं, प्लीज़ जो है इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस चैनल में B.Ed के टॉपिकों को बहुत ही आसान और सरल भाषा में अच्छे नोट्स के साथ आप लोग की तैयारी कराई जाती है। तो आइए शुरू करते हैं। Gender school and society paper में लैंगिकता की पहचान तथा समाजीकरण प्रथाओं में परिवार की क्या भूमिका है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग रूपरेखा बनाते हैं और रूपरेखा में हम लोग क्या-क्या पॉइंट लिखे हैं इसको देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले रूपरेखा में हम लोग प्रस्तावना, ठीक है, लिंग पहचान की अवधारणा, लिंग पहचान का निर्माण, परिवार का अर्थ एवं परिभाषा, लैंगिकता हेतु समाजीकरण में परिवार की भूमिका, लैंगिकता हेतु समाजीकरण में परिवार की प्रभाविता हेतु सुझाव, ठीक है, और लास्ट में हम लोग इसका निष्कर्ष को देखेंगे। चलिए आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे प्रस्तावना में, जिसको हम लोग इंट्रोडक्शन कहते हैं, ठीक है। कहा जाता है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। मनुष्य एक ऐसा प्राणी है, सामाजिक प्राणी है, जो जन्म से मृत्यु तक वह समाज में ही रहते हैं। मनुष्य जो है जब से जन्म लेता है तब से मृत्यु तक जो है वह समाज में रहना ही पसंद करते हैं। परिवार एक अनौपचारिक जो है संस्था है। परिवार को जो है एक अनौपचारिक संस्था कहा गया है, क्योंकि परिवार में माता-पिता रहते हैं, ठीक है। तो परिवार को अनौपचारिक शिक्षा कहा गया है या संस्था कहा गया है, जहाँ बच्चों को सामाजिक शिक्षा दी जाती है, क्योंकि बालकों में परिवार से अनुवांशिकता और बाह्य वातावरण दोनों ही प्राप्त होते हैं। क्योंकि परिवार को, परिवार से जो है बालकों को अनुवांशिकता और बाह्य वातावरण, ठीक है, अनुवांशिकता यानी माता-पिता का गुण और बाह्य वातावरण, ठीक है, इन्हें जो है परिवार से ही मिलते हैं। पारिवारिक मूल्यों, आदर्शों और दृष्टिकोण का प्रभाव बालकों पर पड़ता है। परिवार में के मूल्यों, आदर्शों और दृष्टिकोण का जो प्रभाव है, है ना, तो उनका प्रभाव किस पर पड़ता है? बालकों पर पड़ता है, ठीक है। लैंगिक भेदभाव का प्रारंभ और नींव प्रारंभ में परिवार से ही प्रारंभ होती है। लैंगिक भेदभाव का जो शुरू होता है, लैंगिक भेदभाव यानी लड़का लड़की में जो अंतर शुरू करता है वो परिवार से ही शुरू होता है, जिसकी नींव परिवार में ही प्रारंभ होती है। जब किसी बच्चे के द्वारा कोई गलत कार्य किया जाता है तो उसे दोष देने के बजाय उसके हम परिवार और माता-पिता को दोष दिया जाता है। यानी कि जब कोई बच्चा गलती करता है या कोई दोष कर देता है तो उन्हें हम जो है उनके माता-पिता को दोष देते हैं, क्योंकि उनका परिवार में ही ऐसा ही जो है क्या किया गया था, व्यक्तित्व का विकास किया गया था माता-पिता के द्वारा, तो हमें उनका परिवार को दोष देते हैं। अतः लैंगिकता की पहचान तथा समाजीकरण प्रथाओं में परिवार की भूमिका महत्वपूर्ण है। और ये मेरा टॉपिक भी है कि लैंगिकता पहचान में तथा समाजीकरण में परिवार की भूमिका किस प्रकार से होती है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है।
चलिए यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब हम लोग बात करते हैं लिंग पहचान की अवधारणा, कैसे हम लोग लिंग पहचान को समझेंगे, ठीक है। लिंग पहचान का अर्थ होता है किसी व्यक्ति के पुरुष या स्त्री होने का बोध होता है, है ना। किसी व्यक्ति के पुरुष है या वो स्त्री है, ठीक है, लड़का है या लड़की है, इसकी जो हम पहचान करते हैं वही कहलाता है लिंग पहचान। ये जन्म लेते ही लिंग पहचान का बोध होता है। जब बच्चा जो है जन्म लेता है तब से ही उनका लिंग पहचान शुरू हो जाता है कि वो लड़का है या फिर लड़की है। जैविक व्यवहार, बायोलॉजिकल बिहेवियर से महिलाओं या पुरुषों से संबंधित विशिष्ट व्यवहार दर्शा दर्शाता है। जैविक व्यवहार का मतलब हुआ लड़के का जो गुण है और लड़कियों का गुण दोनों अलग-अलग होता है। लड़कियों के गुणों के आधार पर उनकी पहचान की जाती है और लड़कों के गुणों के आधार पर जो है उनकी पहचान की जाती है। तो ये जो है एक विशिष्ट व्यवहार दर्शाता है जिससे लिंग पहचान की जाती है। जैसे जैसे बालक एवं बालिकाएं सात से बारह वर्ष की आयु तक वह समाजीकरण का हिस्सा बन जाते हैं और वो अपने आप को एक दूसरे से पृथक करने लगते हैं। जैसे वो सात से बारह वर्ष तक होते हैं तो वो समाजीकरण में एक दूसरे के साथ मिलजुल कर खेलते हैं, ठीक है। फिर जैसे ही वो जो है किशोरावस्था में पहुंचते हैं तो लड़का और लड़कियां जो है एक दूसरे से पृथक होना शुरू कर देते हैं, अलग रहना शुरू हो जाता है, ठीक है। लिंग पहचान स्त्री या पुरुष के उनकी बनावट, व्यवहार और जीवन के अन्य पहलुओं को व्यक्त किया जाता है। लिंग पहचान से जो है उसके स्त्री हो या पुरुष की बनावट है ना, व्यवहार है ना, जीवन के अन्य पहलुओं से हम उन्हें व्यक्त करते हैं कि ये जो है लड़का है या फिर ये लड़की है। इसकी हम पहचान उसके बनावट के, उसके व्यवहार के और उसके जो है अन्य पहलुओं को ध्यान में रख के जो है हम लिंग की पहचान करते हैं, ठीक है। तो लिंग पहचान का मतलब हुआ जो भी हम लड़कों या लड़कियों में जो भी उनके जैविक प्रक्रियाओं के द्वारा जो है, है ना, उनकी हम पहचान करते हैं, उसे हम लोग लिंग पहचान की अवधारणा कहते हैं, ठीक है। अब ये लिंग पहचान का निर्माण कैसे होता है इसको देखते हैं। कंस्ट्रक्शन ऑफ जेंडर आइडेंटिटी, लिंग पहचान का निर्माण। लिंग पहचान का निर्माण निम्न रूप से किया जाता है। एक नंबर में शिक्षा के क्षेत्र में, ठीक है, शिक्षा के क्षेत्र में लिंग के पहचान कैसे करते हैं। पहले बालक व बालिकाओं में शिक्षा पर पक्षपात किया जाता था, लेकिन आज सरकार बालिकाओं पर शिक्षा के लिए विशिष्ट विद्यालय उसके रुचियों के अनुसार पाठ्यक्रम तैयार किए जाते हैं, ठीक है। शिक्षा के क्षेत्र में अगर देखा जाए तो परिवार में जो है लड़कियों को पहले पढ़ाया नहीं जाता था, लेकिन सरकार जो है अभी शिक्षा के अधिकार के तहत जो है सभी बालक और बालिकाओं को जो है चौदह वर्ष तक जो है निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा दी जाती है, ठीक है। तो सरकार ने बालिकाओं के लिए शिक्षा दिया, ठीक है, उन्हें रहने के लिए आवासीय विद्यालय दिए। तो इन सभी प्रोत्साहनों की मदद से जो है लिंग पहचान को ख़त्म किया गया, ठीक है। आगे देखते हैं रोजगार व्यवस्था के आधार पर लिंग पहचान। रोजगार व्यवस्था के आधार पर भी लिंग को पहचान किया गया था। पहले लिंग की पहचान करके ही रोजगार की व्यवस्था की जाती थी। जैसे लड़कियां जो है बैंकिंग में नौकरी करेगा, है ना, तो वो टीचिंग क्षेत्र में जाएगा, वो जो है वो सैनिक या फिर जो है फौज के क्षेत्र में नहीं जाएगा। तो इस तरह से जो है व्यवसाय के आधार पर जो है लिंग की पहचान की जाती थी। लेकिन वही बात है कि विद्यालय, बैंक आदि स्थान लड़कियों के लिए उपयुक्त था, वहीं पुलिस, फौज इत्यादि के लिए लड़कों को माना जाता था। इस प्रकार लिंग की पहचान को रोजगार व्यवस्था की जाती थी। लेकिन अभी जो है ऐसा नहीं है, वो जो है लड़कियां भी जो है देश की सेवा में आगे बढ़ रही है। तो ये लिंग पहचान को क्या कर रहा है, ख़त्म कर रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तीसरा नंबर पॉइंट है विकास के माध्यम से लिंग पहचान। विकास के माध्यम से लिंग पहचान क्या है? समाज में विकास की योजनाएं लिंग के आधार पर की जाती है, ठीक है। विकास की योजनाएं मतलब हुआ कि जो भी योजनाएं बनाई जाती है वो लिंग के आधार पर, यानी लड़का और लड़की को ध्यान में रखकर जो है योजनाएं बनाई जाती है। जैसे वर्तमान में बालिका उत्थान एवं महिला सशक्तिकरण के लिए कई योजनाएं बनाई गई है। जैसे अभी जो है महिला उत्थान या फिर कई जो है महिला सशक्तिकरण के लिए कई सारे जो है योजनाएं बनाई गई है, जिससे लिंगीय भेदभाव जो है, लिंग पहचान जो है ख़त्म हो सके, ठीक है। तो ये निर्माण कैसे होता है इसको हम लोग देख लिए कि शिक्षा के क्षेत्र में भी हो सकता है निर्माण, व्यवसाय के क्षेत्र में भी हो सकता है, है ना, किसी आयोग का जो है निर्माण के जो है क्षेत्र में भी इनका जो है निर्माण हो सकता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं परिवार का अर्थ, क्योंकि हम लोग का टॉपिक परिवार था तो इसलिए परिवार का थोड़ा अर्थ भी देख लेते हैं। मीनिंग ऑफ फैमिली। परिवार शब्द अंग्रेजी के फैमिली शब्द से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है नौकर, ठीक है। यानी परिवार का मतलब होता है नौकर, परिवार फैमिली फैमिलस शब्द से जिसका अर्थ होता है नौकर, ठीक है। परिवार का अर्थ होता है जहाँ माता पिता, भाई बहन, दादा दादी सब साथ में रहते हैं उसे परिवार कहते हैं। परिवार का अर्थ होता है कि जब माता माता पिता, भाई बहन, है ना, दादा दादी, ये सब जो है एक साथ जब रहते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, परिवार कहते हैं, ठीक है। जिसमें बच्चे, युवा, वृद्ध सभी साथ मिलजुल कर निवास करते हैं। जिसमें बच्चे, युवा, वृद्ध, है ना, सभी एक साथ जो है मिलकर निवास करते हैं उसे हम लोग परिवार कहते हैं, ठीक है। परिभाषाएं मैकावर वो पेज के अनुसार परिभाषा, परिवार की परिभाषा दिया था मैकावर और पेज ने कि परिवार एक ऐसा समूह है जो पर्याप्त रूप से लैंगिक संबंध पर आधारित है। लैंगिक संबंध का मतलब माता पिता, भाई बहन, है ना, दादा दादी, तथा जो इतना अस्थायी होता है कि इसके द्वारा बालकों के जन्म तथा पालन पोषण की व्यवस्था हो जाती है। यानी ये इतना अस्थायी होता है परिवार कि जो बच्चे का जन्म होता है उनका वो लालन पालन पोषण जो है इन्हीं के द्वारा जो है होता है, माता पिता के द्वारा या दादा दादी के द्वारा होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कैलियर के, नेक्स्ट परिभाषा कैलियर के अनुसार, अकॉर्डिंग टू कैलियर, परिवार से हम संबंधों की वो व्यवस्था समझते हैं जो माता पिता तथा उनके संतानों के मध्य पाई जाती है। जो परिवार में माता पिता और संतानों के बीच जो मध्य संबंध पाए जाते हैं इसे हम लोग परिवार कहा जाता है, ठीक है। ये बात कहते हैं कैलियर के अनुसार। अब है टॉपिक जो था हम लोग का लैंगिकता हेतु समाजीकरण में परिवार की भूमिका, ठीक है। लैंगिकता हेतु समाजीकरण में परिवार की क्या भूमिका है? लैंगिकता हेतु समाजीकरण में परिवार की भूमिका निम्न रूप से किया जाता है। एक नंबर में सर्वांगीण विकास का कार्य, ठीक है।
सर्वांगीण विकास से तात्पर्य है शरीर, मन तथा बुद्धि का समन्वयी विकास किया जाता है। सर्वांगीण विकास का मतलब लड़का या लड़की समान रूप से विकास किया जाता है, है ना। सर्वांगीण विकास का मतलब हुआ जहाँ लड़का या लड़की जो है एक साथ रहकर उनका सर्व विकास होता है, उसे हम लोग सर्वांगीण विकास कहते हैं, ठीक है, ताकि उनमें किसी भी प्रकार का हीन भावना उत्पन्न ना हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है समानता का व्यवहार। समानता के व्यवहार में देखते हैं परिवार की भूमिका। यदि परिवार में लड़का या लड़की को समान रूप से व्यवहार किया जाता है तो उनमें लिंगीय भेदभाव कम किया जाता है। यदि परिवार में लड़का या लड़की को समान रूप से अगर व्यवहार किया जाता है तो उसमें लैंगिक पहचान जो है कम किया जाता है या उत्पन्न होता है। समानता का मतलब लड़का या लड़की में समान शिक्षा, समान स्थान, रहन सहन, खान पान की सुविधाएं प्राप्त होनी चाहिए। यहाँ पर समानता का मतलब लड़का लड़की में समान शिक्षा होना चाहिए, समान स्थान में उन्हें जाना है ना, रहन सहन, खान पान, ये सभी सुविधाएं जो है जब दोनों को बराबर रूप से हम देते हैं तो यहाँ पे समानता का व्यवहार प्रतीक होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है शिक्षा समान शिक्षा की व्यवस्था, ठीक। परिवार में ऐसा देखा जाता है कि लड़के या लड़कियों की शिक्षा व्यवस्था में असमानता देखी जाती है। परिवार ही, हम शुरू में ही कहते हैं कि परिवार में ही लैंगिकता की पहचान शुरू हो जाती है, परिवार से ही देखने को मिलता है, ठीक है। तो परिवार में ही लड़कियों और लड़कियों की जो शिक्षा होती है, लड़कियों और लड़कियों की शिक्षा व्यवस्था यहीं से असमानता देखने को मिलती है, जिससे लड़कियां उपेक्षित और पिछड़ी रह जाती है, जिससे लड़कियां यदि को शिक्षा से दूर रहने के कारण वो जो है पिछड़ी एवं उपेक्षित हो जाती है। जहां लड़कियों की शिक्षा व्यवस्था उत्तम कोटि की करनी चाहिए, जहां यहाँ अतः भेदभाव कम करने के लड़कों को समान शिक्षा की व्यवस्था करनी चाहिए, लड़कों के समान शिक्षा की व्यवस्था करनी चाहिए ताकि जो है लड़कियों में भी जो है भेदभाव खत्म उत्पन्न हो सके, ठीक है। चलो नेक्स्ट पॉइंट है, चौथा नंबर है अंधविश्वासों तथा जड़ परंपराओं का बहिष्कार। देखिए समाज जो है अंधविश्वासों से भरा पड़ा है, ठीक है। यहाँ पे कई सारी ऐसी प्रथाएं हैं जिसमें कहा जाता है कि लड़कियों को जो है शिक्षा से वंचित करना चाहिए, उसे चार दीवारी के अंदर रहना चाहिए, ठीक है, उन्हें बाहर नहीं भेजना चाहिए। तो ये स, ये सभी जो अंधविश्वास या जड़ परंपरा है इनका जो है बहिष्कार करना चाहिए, तब ये जो है लैंगिक पहचान को ख़त्म कर सकते हैं। हमारा समाज में कई सारी अंधविश्वासों तथा परंपराएं ये चली आ रही है कि लड़की ही वंश लड़के ही वंश चलाते हैं, पैतृक कर्मों और संपत्तियों को वही संचालित करते हैं। यानी कई सारे अंधविश्वास और जो है परंपराएं चली आ रही है कि लड़के ही परिवार का वंश को आगे बढ़ाएगा या परिवार के जो है भरण पोषण या आगे का जो है संपत्तियों का संचालन करते हैं। पुत्र ही अंत्येष्टि एवं पिंडदान इत्यादि कार्य करते हैं। पित, पुत्र ही जो होते हैं जो पिंडदान करते हैं मृत्यु के पश्चात। यदि परिवार इन जड़ परंपराओं, अंधविश्वासों एवं कुरीतियों के प्रति जागरूक हो जाए तो स्त्रियों की स्थिति स्वतः उन्नत हो जाएगी। यदि परिवार में जो है ये जागरूकता हो जाए कि नहीं स्त्रियां जो है लड़कों के समान है, यानी लड़कियां जो लड़कों के समान है, तो उनके प्रति जागरूक अगर हो जाए तो स्त्रियां जो भी जो है स्वतः उन्नत हो जाएगी समाज में, ठीक है। तो ये अंधविश्वास और परंपराओं को जो है क्या करना है, बहिष्कार करना है, ख़त्म करना है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट पॉइंट है सामाजिक वातावरण में बदलाव करना है। सामाजिक वातावरण में बदलाव का मतलब हुआ कि परिवार को चाहिए कि वो लड़के लड़कियों में किसी भी प्रकार का भेदभाव ना करे। परिवार में चाहिए कि लड़के और लड़कियों में किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं, नहीं करना चाहिए। जितनी समानता आप लड़कों को शिक्षा देने में कर रहे हैं उतनी समानता आप लड़कियों को भी शिक्षा देने में करें। ऐसी सामाजिक परंपराएं जिसमें लड़कियों के प्रति भेदभाव किया जाता है उनकी सामाजिक स्थिति भी में ह्रास आता है। ऐसा जो है सामाजिक परंपराएं जिसमें लड़कियों के प्रति यदि भेदभाव किया जाता है तो उनकी सामाजिक स्थिति में ह्रास आता है। ऐसी स्थितियों में परिवार का बदलाव लाने में पहल करनी चाहिए। लड़कियां जो होती है वो परिवार की देखरेख करती है, ठीक है, तो उनकी जो है शिक्षा व्यवस्था का जो है उनको ध्यान देना चाहिए परिवार में, समाज में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है बालिकाओं के महत्व से अवगत कराना। बालिकाओं को महत्व से उनके अवगत कराना, बालिकाओं का उनका जो अधिकार है, उनका जो महत्व है, उनसे उनको अवगत कराना, ठीक है। परिवार को चाहिए कि वो अपने बालकों तथा बालिकाओं के महत्व से परिचित कराए, है ना। परिवार को चाहिए कि बालक और बालिकाओं को जो है, बालकों को बालक बालिकाओं के महत्व से परिचित कराए, कि वह इनका धाक जमाने के बजाय सम्मान करना सीखें। जहाँ बालक जो है बालिकाओं पर या फिर जो है पुरुष जो है स्त्रियों पर अपना अधिकार जमाने के प्रति, अपना अधिकार जमाने के उद्देश्य ना रहकर जो है उनका सम्मान करे, उनका मान सम्मान करे, ठीक है। बालिकाएं ही बहन, माता, पत्नी आदि है। बालिकाएं जो होती है वो आपकी माता, बहन या पत्नी होती है और इन रूपों की उपेक्षा करके पुरुष का जीवन अपूर्ण रह जाएगा। यदि हम इनकी उपेक्षा ना करें, यानी इन इनके रूपों का उपेक्षा करके पुरुष का जीवन अपूर्ण रह जाएगा, ठीक है। यदि स्त्रियां साथ ना रहा तो उनका पुरुष का जीवन जो है क्या हो जाता है, वो अधूरा रह जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बालिकाओं का महत्व उनको अवगत कराना है कि बालिकाओं का किस प्रकार से महत्व है, ठीक है। नेक्स्ट सातवां नंबर में है सशक्त बनाना, ठीक है। बालिकाओं को सशक्त बनाना है तभी जो है लिंग पहचान का भेदभाव जो है खत्म होगा। परिवार में प्रत्येक कार्य में लड़कियों को यह स्मरण कराया जाता है कि वे लड़कियां हैं, अतः उन्हें अपनी सीमा में रहना चाहिए। देखिए परिवार में यह है मान्यता है कि उन्हें जो है मतलब बार बार जो है उनको या तो उनको जो है बातों के माध्यम से, है ना, उनको जो है यह एहसास दिला दिया जाता है कि वो लड़की है एक, ठीक है। उनका उनकी एक सीमा बना दी जाती है। ऐसी भावना लड़कियों को निश्चित बना देती है कि परिवार को चाहिए कि स्त्री को अबला ना समझकर उसे शक्ति और सबला समझे, यानी कि उसे जो है स्त्रियों को परिवार में जो है क्या समझा जाता है, एक अबला नारी की तरह समझा जाता है। तो ये ना समझकर जो है उन्हें शक्ति रूप समझे या फिर उन्हें सबला समझे, ठीक है। यानी कि ये हुआ कि परिवार में स्त्रियों को सशक्त बनाना है, ठीक है, जिसमें भावी पीढ़ियों की सोच में परिवर्तन आएगा और लैंगिक भेदभाव में कमी आएगी और लैंगिक भेदभाव जो है खत्म होगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे देखें कि लैंगिक लैंगिक पहचान में परिवार की भूमिका, ठीक है, लैंगिक पहचान में परिवार की भूमिका क्या था, तो परिवार का भूमिका हम लोग लैंगिक पहचान में देखें, ठीक है, क्योंकि परिवार से ही लैंगिक पहचान शुरू होती है। तो कई सारे हम लोग पॉइंट देखे, सात पॉइंट देखे। अब हम लोग बात करेंगे लैंगिकता हेतु समाजीकरण में परिवार की भूमिका, समाजीकरण में क्या भूमिका है, क्योंकि इसमें दो टाइप से क्वेश्चन बनना था, एक लैंगिक पहचान में परिवार की भूमिका, एक लैंगिकता समाजीकरण में परिवार की भूमिका। लैंगिकता हेतु समाजीकरण में परिवार की प्रभाविता हेतु सुझाव निम्नलिखित है। एक नंबर में है, परिवार में लैंगिक भेदभाव को समाप्त में प्रभावित किया के लिए चाहिए घर में वृद्ध और बूढ़ सदस्य महिलाओं का सम्मान करें, ठीक है। तो यहाँ पे समय समाजीकरण का महत्व हुआ। नेक्स्ट है, परिवार को चाहिए कि वो अपने सभी सदस्यों के साथ समानता का व्यवहार करे, ठीक है। नेक्स्ट तीसरा नंबर पॉइंट है, लोकतांत्रिक आदर्शों को अपनाना चाहिए, ठीक है। चौथा नंबर, सभी क्रियाकलापों में स्त्रियों को सहभागी बनाना चाहिए। पाँच नंबर था, बालकों को सदैव स्त्रियों और बालिकाओं के प्रति स्मरणीय सम्मानीय व्यवहार और शब्दों का प्रयोग करना सीखना चाहिए, ठीक है। छः नंबर में परिवार को राज्य आदि पर महिलाओं की सुरक्षा और समानता के लिए पर्याप्त उपबंध करने का के लिए दबाव डालना चाहिए, ठीक है। और नेक्स्ट सातवां नंबर में है, परिवार को चाहिए कि वो अपने आस पड़ोस के वातावरण में सुरक्षा एवं वातावरण सृजित करे जिससे महिलाएं स्वयं को सुरक्षित और सशक्त महसूस करें। परिवार को चाहिए कि उन्हें जो है अपने समाज में जो है एक अच्छे समाज का निर्माण करे, उनका वातावरण एक जो है सुरक्षित सुरक्षायुक्त वातावरण हो जिसमें वहाँ रह रही महिलाएं या लड़कियों को जो है क्या है सुरक्षित रहे, उनकी जो है सशक्त महसूस करे अपने आप को। आठवां नंबर में परिवार को लैंगिकता में प्रभावी भूमिका के निर्वहन करने के लिए शिक्षा का प्रचार प्रसार अपने अपने सभी सदस्यों हेतु करना चाहिए। परिवार में लैंगिकता हेतु के लिए पहचान को ख़त्म करने के लिए शिक्षा व्यवस्था को जोर शोर से जो प्रचार प्रसार करना चाहिए। सभी घरों में जो शिक्षा को जो है क्या करना चाहिए, बालिकाओं को को जो है पढ़ाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ तक समाज की क्या भूमिका है इसको हम लोग देखें और लास्ट में हम उसका निष्कर्ष देखते हैं, ठीक है। कंक्लूजन में देखते हैं निष्कर्ष में कि अतः उपयुक्त वाक्यों से स्पष्ट होता है कि परिवार की भूमिका किसी भी व्यक्ति के जीवन में अत्यधिक महत्वपूर्ण होता है तथा परिवार शरीर के साथ मन, बुद्धि, आत्मा के विकास में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अतः परिवार हमेशा बच्चों के साथ सकारात्मक रखे, ना कि नकारात्मक प्रभाव रखे। पुरुष प्रधान समाज के जादू को तोड़ने का कार्य परिवार द्वारा ही संपन्न किया जा सकता है, क्योंकि यदि परिवार स्त्री पुरुषों की समानता में विश्वास करते हैं तो सारे संवैधानिक धीरे धीरे रह जाएंगे, है ना। तो ये हम लोग देखें कि पुरुष प्रधान जादू कि इस अधिकार में है ना किस प्रकार स्त्रियों का सम्मान करें, उन्हें सशक्तिकरण बनाएं, उन्हें शिक्षा दें, उन्हें जो है उनका जो मूल अधिकार है उनको देना चाहिए, उनका जो पहचान है उनको देना चाहिए। तो यहाँ पे हम लोग देखिए कि लिंग पहचान में परिवार की भूमिका और समाजीकरण में परिवार की भूमिका किस प्रकार से था, ये हम लोग आज टॉपिक लाए थे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को ये वीडियो समझ में आ गया होगा। फिर हम लोग नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।